अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my channel Student Life। आज मैं आपके साथ Part of Speech का नेक्स्ट पार्ट verb है उसको डिस्कस करूंगी। तो इससे पहले आप प्रीवियस जो पार्ट्स हैं उनको आप देख सकते हैं, उनकी वीडियो अपलोडेड है, उनको ज़रूर वॉच करें और उसके बाद फिर आपको इसकी समझ आएगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें और शेयर भी करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट को फ़ायदा हो सके, और बेल आइकन को ज़रूर हिट करें ताकि आपको डेली की वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो देखते हैं verb क्या है। Verb एक ऐसा वर्ड होता है जो noun के एक्शन को परफॉर्म करने के लिए यूज़ होता है। यानी आप इसको इस तरह कह सकते हैं कि जो किसी चीज़, शख्स या जगह के ना होने या फिर किसी सवाल के पूछे जाने, किसी काम के ज़ाहिर होने या करने या ना करने को ज़ाहिर करता है। जैसे I am a student, were you present, तो ये सब वर, एम, वाज, और जैसे यहाँ पे एग्जांपल है द स्टूडेंट रीड्स, बाग, इज, ये सब आपके क्या है, ये verb हैं। और जो इज हैं इनको एडिशनल verb भी कहा जाता है। उसके अलावा कंपाउंड वर्ब्स भी होते हैं जिनमें दो लफ्ज़ों को verb करार दिए जाते हैं, यानी दो लफ्ज़ों का मजमुआ जो होता है उनको कंपाउंड वर्ब्स कहते हैं। जैसे वर डिस्ट्रॉफ्ट, आई विल कॉल, तो विल कॉल, और I am looking, am looking जो है वो आपके कंपाउंड वर्ब्स होते हैं। उसके बाद ऑक्सिलरी वर्ब्स हैं। ऑक्सिलरी वर्ब्स को हेल्पिंग verb भी कहते हैं, जो किसी सेंटेंस में नेगेटिविटी को, उसके मीनिंग्स को, क्वेश्चन को शो करवाते हैं, तो उनको आप ऑक्सिलरी वर्ब्स भी कहते हैं। अब इसकी फर्दर टू टाइप्स हैं, एक है प्राइमरी ऑक्सिलरी और एक है मॉडल ऑक्सिलरी। प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ड क्या होते हैं, जो क्वेश्चन, नेगेटिविटी को शो करवाते हैं। जैसे आपके पास एग्जांपल है have I not helped you, तो ये आपका क्या है, ऑक्सिलरी, प्राइमरी ऑक्सिलरी verb है क्योंकि इसमें नॉट यूज हो रहा है। उसके बाद आई एम नॉट है, फिर I have obtained cent percent in the final examination, तो यानी किसी चीज़ के काम को, उसके एक्शन को, या उसमें सवाल है या नेगेटिविटी है, तो उसको प्राइमरी ऑक्सिलरी वर्ब्स कहते हैं। उसके बाद मॉडल ऑक्सिलरी वर्ड्स हैं, ये क्या होते हैं, जो आपकी दिमाग की, जो आपकी, जो आप सोच रहे हैं, आपकी थॉट्स को, आपके एटीट्यूड्स को जाहिर करते हैं। जैसे जिसमें आप फर्दर अपने काम को जाहिर करेंगे, जैसे आई विल हेल्प यू, तो विल, मस्ट, उसके बाद यू ऑट टू हैव, तो ये मस्ट, डेयर, हैव, ये सब आपके क्या हैं, ये आपके मॉडल ऑक्सिलरी verb है, यानी जो आपके एटीट्यूड को, आपकी थॉट्स को जाहिर करते हैं। उसके बाद क्या है, ट्रांजिटिव एंड इनट्रांजिटिव verb। हमने इसमें ट्रांजिटिव verb को देखना है। ट्रांजिटिव verb क्या होते हैं, ऐसे verb होते हैं जिसके बाद ऑब्जेक्ट लगाना ज़रूरी होता है, यानी ये verb एक्शन को सब्जेक्ट से ऑब्जेक्ट तक पहुंचाता है, यानी प्रॉपर सेंटेंस बनाता है। इसमें ऑब्जेक्ट बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। जैसे आपके पास एग्जाम्पल है ही ईट्स एन एप्पल, तो जो ईट्स है वो verb है और एप्पल आपका ऑब्जेक्ट है। अब ईट्स आपको बता रहा है कि कोई काम हो रहा है, प्रोसेस हो रहा है और वो एक्शन हो रहा है एप्पल पे, एप्पल ऑब्जेक्ट हो गया, ईट्स आपका verb हो गया। इसी तरह सम ट्रांजिटिव वर्ब्स आपके साथ शेयर किए गए हैं, I read a book, the teacher teach history, the boy throws a ball, तो इसमें रीड, टीच, थ्रोज, शाउटेड हो गया, क्लोज्ड, प्ले, तो ये सब आपके क्या है, ये आपके ट्रांजिटिव verb हैं जिनके बाद ऑब्जेक्ट लगाना ज़रूरी है। अगर आप इन verb में ऑब्जेक्ट नहीं लगाएंगे तो इस फिक्रे को राइट कंसीडर नहीं किया जाएगा। उसके बाद क्या होता है, इनट्रांजिटिव verb। इनट्रांजिटिव verb क्या होते हैं, जिनके बाद ऑब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं होती। अगर इनके बाद आप ऑब्जेक्ट ना लगाएं तो भी ये चल जाते हैं, लेकिन अगर आपको ऑब्जेक्ट लगाना हो तो इसमें आपको प्रेपोजिशन ऐड करनी होती है।
यानी आपको इसको प्रेपोजिशन के साथ एक्सप्रेस करना होता है और इसमें अगर आप ऑब्जेक्ट नहीं भी लगाएंगे तो ये आपका फ़िक्रा राइट कंसीडर किया जाएगा। यानी जैसे आप एक प्रॉपर फ़िक्रा बनाते हैं, जैसे कम द चाइल्ड वीप्स, अब इसमें कंप्लीट बात है कि बच्चा रोता है या बात ख़त्म होगी, अब आपने इसमें ऑब्जेक्ट नहीं लगाया। या फिर द डॉग बार्क्स लाउडली, इस तरह के फ़िक्रे जो हैं ये आपके क्या होते हैं, ये आपके इंट्रांजिटिव verb होते हैं। इसमें अब क्या वर्ड है, arrived, weeps, barks, sleeps, had, planned, तो ये सब आपके ट्रांजिटिव verb हैं जिनके बाद अगर आप ऑब्जेक्ट ना भी लगाएंगे तो वो आपका फिक्रा राइट कंसीडर होगा। ऑब्जेक्ट के बगैर इंट्रांजिटिव verb चल जाते हैं लेकिन ट्रांजिटिव verb नहीं चलते। अब इंट्रांजिटिव verbs जो है उसमें आप प्रेपोजिशन लगा के भी ऑब्जेक्ट को यूज़ कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप ये लगा सकते हैं the baby cried for milk, ठीक है, या फिर आप ये कह सकते हैं ही शाउटेड एट यू, ठीक है, कि सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बाद में आ गया और बीच में आपने प्रेपोजिशन यूज़ कर ली एट, फॉर, इन, ऑन, तो फिर इसके बाद आप ऑब्जेक्ट यूज़ कर सकते हैं, वरना इसमें ऑब्जेक्ट ज़रूर करने की ज़रूरत नहीं होती। तो ये आपके इंट्रांजिटिव verb होते हैं। तो ये था आज का आपका लेक्चर, उम्मीद है आपको समझ आ गया होगा। फिर भी कोई कन्फ्यूजन हो तो आप पूछ सकते हैं। आप इसको अपनी डायरी पे नोट करें। सबसे पहले verb की हेडिंग दें, उसके बाद उसका इंट्रोडक्शन यानी उसकी एक डेफिनेशन लिखें कि verb ऐसा लफ्ज़ होता है जो कि noun के एक्शन को परफॉर्म करने के लिए यूज़ होता है। उसके बाद आप उसकी एक एग्जांपल दे दें। उसके बाद आप इसकी काइंड लिख सकते हैं। ऑक्सिलरी verbs कौन से होते हैं, ऑक्सिलरी verb को एक्चुअली हेल्पिंग verb भी कहा जाता है, तो ये भी आप इसके साथ एक हेडिंग दे लें ताकि आपको अगर ऑक्सिलरी verbs का ना पता चले तो आप इनको हेल्पिंग verb समझ सकते हैं। उसके बाद प्राइमरी है, मॉडल है, उसकी आप डेफिनेशन लिखें कि वो क्या होते हैं, और उसके बाद आप ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव verbs को लिखें और उनकी एक एक जो एग्जांपल है उसको साथ में आप नोट करें ताकि आपको इसको समझने में इजी हो। और इसकी फ़ाइल भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगी, मेरे ब्लॉग पे है, आप वहां से इसको डाउनलोड कर सकते हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दे दिया जाएगा। उसके अलावा आप फेसबुक का पेज ज्वाइन कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर भी करें और मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।